Hey everyone, welcome to my YouTube channel. Makeup करने से पहले मैंने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया। उसके बाद मैंने रोज़ वाटर फेस पे अप्लाई करा है और ये निविया की क्रीम है। मॉइस्चराइज स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए मैंने निविया की क्रीम अप्लाई कर ली है। उसके बाद में मैंने इनसाइट का primer यूज़ किया है फेस पे और ये क्राइलोन का ऑरेंज बेस है, इसको मैंने अंडर आई पे एंड माउथ एरिया पे अप्लाई कर लिया है। उसके बाद में मैंने ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में वेट करके डेप डेप करके अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। ये मेबलिन फिटमी का foundation है, इसका शेड नंबर है थ्री थर्टी। मैंने डॉट डॉट करके पूरे फेस पे अप्लाई करा है। उसके बाद मैंने ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में वेट करके डेप डेप करके ब्लेंडिंग कर ली है। ब्लेंडिंग अच्छे से करना है और ब्यूटी ब्लेंडर को हमेशा पानी में वेट कर कर ही यूज़ करना चाहिए। पानी में हमेशा ब्यूटी ब्लेंडर को गीला करके यूज़ करने से हमारा makeup अच्छे से ब्लेंड होता है। और ये फिटमी का कंसीलर है, लाइट शेड का। इससे हम अपने फेस के मैंने हाईलाइटिंग फीचर्स को उभारने के लिए मैंने अप्लाई करा है। अब मैंने कंसीलर को भी अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अच्छे से ब्लेंडिंग कर लेंगे। उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का कंटोर लिया है। मैंने फोरहेड और नोज़ कंटोर कर ली है। उसके बाद मैंने चिक बोन पे अप्लाई करा है। उसके बाद मैंने जो लाइन पे अप्लाई कर लिया है। और ये स्विस ब्यूटी की लिप पैलेट है, लिपस्टिक। इसमें से मैंने डार्क पिंक कलर यूज़ किया है ब्लशर के लिए। उसके बाद इसको भी अच्छे से ब्लेंडिंग कर लेंगे ब्रश की हेल्प से या फिर ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर लें। मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। Makeup को सेट करने के लिए मैंने ये लूज़ पाउडर अप्लाई किया है। ये मेलियो का लूज़ पाउडर है। इससे मैंने अच्छे से बेकिंग कर ली है फेस पे।
इसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी के आईब्रो डिफाइनर से आईब्रो को डिफाइन किया है। और उसके बाद मैंने वाइट बेस आईलिड पे अप्लाई कर लिया है आई शेडो लगाने से पहले, जिससे हमारे आई शेडो के जो भी कलर होते हैं वो उभर कर दिखते हैं और हमारी आईब्रो पे भी अच्छी शार्पनेस दिखती है। आई बेस को सेट करने के लिए मैंने लूज पाउडर अप्लाई कर लिया। उसके बाद मैंने ब्यूटी ग्लेस की गॉर्जियस में आई शेडो पैलेट में से पिंक कलर पिक किया है और उसको आई लीड पे अप्लाई कर लिया है और अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। उसके बाद मैंने उसी पैलेट में से ब्लैक कलर पिक किया है और फिर उसको मैंने आई लीड पे अप्लाई कर लिया क्रीज लाइन पे और अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। ब्लेंडिंग अच्छे से करना है, जितने अच्छे से ब्लेंडिंग करते हैं उतने ही अच्छे से हमारे आई शेडो के कलर क्लियर और अच्छे से अप्लाई हो जाते हैं। उसके बाद मैंने फिर पिंक कलर लिया है, फिर अच्छे से क्रीज लाइन पे अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। फिर उसके बाद फिर मैंने ब्लैक कलर लिया है, उससे मैंने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करा है और अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। सेम ऐसे ही मैंने सेकेंड आइज पे भी आई शेडो को अप्लाई कर लिया है। ब्यूटी ग्लेज की आई शेडो पैलेट में से मैंने पिंक कलर पिक किया है, उसको मैंने आई वॉल पे अप्लाई कर लिया है और अच्छे से ब्लेंडिंग कर ली है। उसके बाद मैंने beauty glaze eye shadow palette में से ही पर्पल कलर का ग्लिटर लिया है और उसको मैंने आई बॉल पे अप्लाई कर रहा है और पिंक कलर मैंने लो लेश लाइन पे अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैंने पिंक कलर की लिपस्टिक अप्लाई कर ली और ये हुडा ब्यूटी का आईलाइनर है, पेन आईलाइनर।
मैंने आईलाइनर अपर लेस लाइन पे और लो लेस लाइन पे अप्लाई किया है। उसके बाद मैंने मेलियो का वाइट काजल अप्लाई किया है आइज़ में और उसके बाद ये मैंने लूज़ पाउडर लिया है मेलियो का आई लेसेस पे अप्लाई कर लिया है मस्कारा लगाने से पहले, जिससे हमारी आई लेसेस थिक दिखती है और हमें आई लेसेस लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप जल्दी में हैं तो इस तरह से मस्कारा आइज़ में ज़रूर अप्लाई करें, जिससे कि हमारी आई लेसेस थिक और बहुत ही ब्यूटीफुल दिखती है। ये स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर है। मैंने अपने फेस पे हाइलाइटर अप्लाई कर लिया है, चिक बोन पे और नोज़ पे, फोरहेड पे, आईब्रो बोन पे और अपर लिप पे और चिन पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। मेलियो के makeup फिक्सर से makeup को मैंने फिक्स कर लिया है और ये मेरे makeup का फाइनल लुक है। आपको मेरा makeup look अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को फुल वॉच करने के लिए थैंक यू.